दोस्तों आप मेरे हाथ में दो कार्ड देख रहे हो, एक हाथ में मेरा एटीएम कार्ड है यानी कि डेबिट कार्ड है और एक हाथ में मेरा क्रेडिट कार्ड है। तो फ्रेंड्स ये कार्ड आपको देखने में तो सेम लग रहे हैं लेकिन इनके यूजेज अलग अलग हैं। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में आपको इन दोनों के यूजेज के बारे में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, तभी आप जान पाओगे कि डेबिट कार्ड का क्या यूज है और क्रेडिट कार्ड का क्या यूज है। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों आजकल क्रेडिट कार्ड आपको हर एक जगह मिल जाते हैं, चाहे आपका कोई सरकारी बैंक है या प्राइवेट बैंक है या कोई नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है, सभी आपको क्रेडिट कार्ड ऑफर कर देते हैं। जहां पर भी आपका अकाउंट होता है वहां से आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई भी कर सकते हो और आप सामने से बैंक और नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी भी आपको ऑफर कर देती है। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्रेडिट कार्ड क्या होता है, क्या इसकी लिमिट होती है, कितनी आपको लिमिट मिलती है और आपको जो लिमिट मिलती है आप उसको कैसे यूज कर सकते हो और कितना यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अब देरी न करते हुए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं कि क्रेडिट कार्ड क्या होता है। दोस्तों आपको बैंक या नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी जो भी क्रेडिट कार्ड ऑफर करती है वह बैंक या कंपनी उसकी एक लिमिट सेट करती है। वह लिमिट आपकी 30,000 रुपये भी हो सकती है, 50,000 रुपये भी हो सकती है, 1 लाख रुपये भी हो सकती है और 3 लाख रुपये भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स आपके क्रेडिट कार्ड की एक लिमिट फिक्स करके वह बैंक या नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी आपको क्रेडिट कार्ड देती है। फिर आपको जो लिमिट मिलती है उसका आप कैसे यूज कर सकते हो और आप कहाँ कहाँ यूज कर सकते हो। दोस्तों क्रेडिट कार्ड की लिमिट का यूज आप अगर आपके पास बाइक है या फिर कार है या कोई बड़ी गाड़ी है उसमें आप पेट्रोल डीजल डलवाने के लिए भी यूज कर सकते हो। आप अपने क्रेडिट कार्ड से बिल की पेमेंट भी कर सकते हो, चाहे वो फिर आपका बिजली का बिल हो या गैस कनेक्शन का बिल हो या पानी कनेक्शन का बिल हो या क्रेडिट कार्ड का बिल हो, चाहे किसी भी प्रकार का बिल हो, आप अपने क्रेडिट कार्ड से उस बिल की पेमेंट कर सकते हो। दोस्तों आप अपने क्रेडिट कार्ड से रिचार्ज भी कर सकते हो, चाहे फिर वो आपका मोबाइल का रिचार्ज हो या वाईफाई का रिचार्ज हो, आप अपने क्रेडिट कार्ड से ये दोनों रिचार्ज कर सकते हो। दोस्तों आप अपने क्रेडिट कार्ड से टिकट बुक भी कर सकते हो, चाहे फिर वो आपकी फ्लाइट की टिकट हो या बस की टिकट हो या ट्रेन की टिकट हो या फिर आपकी मूवी की टिकट हो, आप अपने क्रेडिट कार्ड से टिकट बुक भी कर सकते हो, चाहे फिर वो किसी भी प्रकार की टिकट हो। दोस्तों आप अपने क्रेडिट कार्ड को शॉपिंग करने के लिए यूज भी कर सकते हो। आप अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, कोई भी सामान खरीदना चाहते हो तो आप अपने क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो। और दोस्तों आप अपने क्रेडिट कार्ड से अगर आपको कोई लोन चल रहा है तो आप उसकी EMI भी पे कर सकते हो।
दोस्तों आप अपने credit card से मनी ट्रांसफ़र भी कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपके पास कोई इमरजेंसी आ जाती है या कोई आपको बहुत ही ज़्यादा पैसों की नीड पड़ जाती है और आपके पास कैश नहीं है तो आप इमरजेंसी में अपने क्रेडिट कार्ड से एटीएम में जाकर कैश भी विड्रॉ कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको यह सिर्फ इमरजेंसी में ही करना है, बहुत ही ज़्यादा नीड हो, कोई बड़ी इमरजेंसी है तो तभी आपको अपने क्रेडिट कार्ड से एटीएम में जाकर कैश विड्रॉ करना। दोस्तों अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉ करते हो तो इसके लिए आपको बहुत ही बड़ी पेनल्टी देनी पड़ती है, बहुत ही ज़्यादा हाईएस्ट इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। दोस्तों आपने अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट को यूज़ तो कर लिया, अब इसके प्रीपेमेंट का टाइम आता है। तो फ्रेंड्स आपको अपने क्रेडिट कार्ड पर, चाहे वो किसी भी बैंक का है, कोई भी गवर्नमेंट बैंक है या प्राइवेट बैंक है या नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है, उसमें आपको एक रिपेमेंट का टाइम मिलता है। वो टाइम आपका 30 दिन से लेकर 45 दिन के बीच का होता है। और क्रेडिट कार्ड के एक बिल जनरेट होता है जिसकी एक फिक्स डेट होती है। किसी में आपकी महीने की 12 तारीख से लेकर 15 तारीख के बीच होती है। मैक्सिमम आपके क्रेडिट कार्ड का बिल जनरेट होता है वो 10 तारीख से लेकर 18 तारीख के बीच ही हो जाता है। और फिर आपकी एक ड्यू डेट बनती है जो महीने की 1 तारीख से लेकर 5 तारीख तक आपको पे करना होता है। और दोस्तों अगर आप अपनी ड्यू डेट को मिस कर देते हो तो आपको इसके लिए भी बहुत ही हाईएस्ट चार्जेस पे करने पड़ते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। दोस्तों ये था रिपेमेंट का प्रोसेस, कैसे आपको रिपेमेंट करनी है। तो दोस्तों आपको अपने क्रेडिट कार्ड की रिपेमेंट जो करनी होती है वो आपको अपनी ड्यू डेट से पहले ही करनी पड़ती है। अगर आप अपनी ड्यू डेट को मिस कर देते हो तो फिर इसके लिए आपको बहुत ही हाईएस्ट चार्जेस पे करने पड़ते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कौन कर सकता है। दोस्तों क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए कोई भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं होता। अगर आपका अकाउंट किसी भी बैंक में है, चाहे वो गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, तो आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर वह बैंक डिसाइड करता है कि आपका क्रेडिट कार्ड अप्रूव्ड होता है या रिजेक्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये थी क्रेडिट कार्ड के बारे में कुछ ज़रूरी बातें जो मैंने आज आपके साथ शेयर की है। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी, वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहेगी। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो जरा सी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए थे तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि हमारे आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर करें।